अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका आपके अपने YouTube channel sky tech में। दोस्तों, काफ़ी सारे लोग व्हाट्सएप के ऊपर, INSTAGRAM के ऊपर और कमेंट सेक्शन में ये बात पूछ रहे थे कि जो लोग नए वीज़ा के ऊपर आ रहे हैं तो उन लोगों का Arrival Registration कैसे होगा, यानी कि Muqeem का रजिस्ट्रेशन कैसे होगा। तो आज की इस video में मैं आप लोगों को पूरा तरीका बहुत अच्छे से समझा दूंगा कि जो लोग नए visa के ऊपर आ रहे हैं तो उन लोगों को Arrival Registration कैसे करना होगा और उसका सर्टिफिकेट डाउनलोड कैसे करना होगा। पूरा तरीका मैं आप लोगों को आज की इस video में बता दूंगा। लेकिन एक बात मैं आप लोगों को और बता दूं कि अगर आप Arrival Registration करके आते हैं तो फिर आपका क्या फ़ायदा होगा। सबसे पहली बात तो ये कि ये कंपलसरी है, mandatory है, आपको ज़रूर से ज़रूर Arrival Registration करना होगा। और इसका सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो ये है कि अगर आप Arrival Registration करके आते हैं तो उसमें आपको वैक्सीन की डिटेल फिल करनी रहती है कि आपने वैक्सीन किस कंट्री में ली है, कौन सी वैक्सीन ली है, फर्स्ट डोज कौन सा था, सेकेंड डोज कौन सा था, ऐसी इन्फॉर्मेशन फिल करनी रहती है। जब आप ये फिल कर देंगे और जब आप Saudi arab के अंदर एंट्री कर जाएंगे उसके बाद आप अपने पासपोर्ट नंबर का यूज़ करके तवक्कलना एप्लीकेशन बना सकते हैं किसी भी नंबर के ऊपर। तो जब आप अपने पासपोर्ट नंबर से तवक्कलना एप्लीकेशन बनाएंगे और आप Arrival Registration करके आएंगे तो फिर आपका तवक्कलना एप्लीकेशन तब तक इम्यून रहेगा जब तक कि आपका इकामा नहीं बन जाता है, या फिर जब तक कि आप अपने तवक्कलना एप्लीकेशन की आईडी अपने इकामा नंबर से नहीं बनाते हैं। यानी कि जब आप Arrival Registration करके आएंगे तो आपका तवक्कलना एप्लीकेशन इम्यून रहेगा अगर आप पासपोर्ट नंबर से बनाते हैं तो। फिर उसके बाद जब आपका इकामा बन जाएगा, आप अपने इकामा नंबर के ऊपर अपना, अ, तवक्कलना एप्लीकेशन की आईडी बनाएंगे तो फिर वो नॉन इम्यून होगा। उसके लिए आपको अपने वैक्सीन के सर्टिफिकेट को ई सर्विस के ऊपर अपलोड करना होगा, उसके बाद ही आपका तवक्कलना एप्लीकेशन इम्यून होगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और समझते हैं कि हमें नए visa वालों को कैसे Arrival Registration करना है। तो दोस्तों, हम आ गए अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो वो आपको इस पेज के ऊपर लाके छोड़ देगा। अगर आप नए visa के ऊपर आ रहे हैं तो आपको वैक्सीनेटेड विजिटर के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ नीचे ऑप्शन दिख जाएंगे जिसमें आपको अपनी नेशनलिटी सिलेक्ट करना है। अगर आप इंडिया से हैं तो फिर इंडिया सिलेक्ट कर लीजिए। इसमें मैं इंडिया लिख कर सिलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ पर वीज़ा नंबर डालना होगा, आप अपना वीज़ा नंबर यहाँ पर डाल दीजिए और उसके बाद आपको I am not a robot के ऊपर क्लिक करके नीचे सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप सबमिट के ऊपर क्लिक कर देंगे तो आगे के ऑप्शन खुल जाएंगे इस तरह से। तो सबसे ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ है एयरलाइंस, तो आपको जिस एयरलाइन से आप आ रहे हैं उस एयरलाइन को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि गल्फ़ एयर मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, गल्फ़ एयर सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में आपको फ़्लाइट नंबर डालना है यहाँ पर, तो फ़्लाइट नंबर आपके टिकट के ऊपर आपको दिख जाएगा, वो यहाँ पर आप फिल कर दीजिए। उसको फिल करके आप ऊपर की तरफ जब स्क्रॉल करेंगे तो जो आगे के ऑप्शन है वो आपको दिखेंगे।
फ़्लाइट नंबर डालने के बाद में जब आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे अराइवल डेट सिलेक्ट करना है। तो जिस डेट को आप Saudi arab में लैंड करेंगे वो डेट आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। अराइवल डेट सिलेक्ट करने के बाद आपको ऑप्शन दिखेगा अराइवल डेस्टिनेशन का। तो जिस सिटी में आपकी फ़्लाइट लैंड करेगी वो यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। तो हम यहाँ पर दम्माम सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। दम्माम में हमारी फ़्लाइट लैंड करेगी। उसके नीचे ऑप्शन है वैक्सीनेशन डोजेस काउंट का, यानी आपने कितने डोज लिए हैं। तो हमने एस्ट्राजेनेका के टू डोजेज लिए हैं, वो हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर। लेकिन अगर इस तरह का ऑप्शन आता है तो आप इसे टिक करके फिर से आप नीचे पहुँच जाइएगा, या ऐसा कोई दिक्कत हो जाती है। तो जब आप सिलेक्ट कर लेंगे टू डोजेस तो फिर उसके नीचे और ऑप्शन खुल जाएंगे। हम यहाँ पर टू डोजेस सिलेक्ट करते हैं, देखिए और ऑप्शन हमारे खुल गए हैं। तो पहले है फर्स्ट डोज की डिटेल यहाँ पर फिल करना है हमें। तो फर्स्ट डोज की डिटेल में सबसे पहले कौन सा टाइप है, सिलेक्ट टाइप। टाइप में सिलेक्ट करते हैं हम कि हमने एस्ट्राजेनेका इंडिया में लिया है, तो एस्ट्राजेनेका ऊपर हम सबसे पहले सिलेक्ट कर लेते हैं। एस्ट्राजेनेका का सिंगल डोज, पहला डोज जो है वो एस्ट्राजेनेका का है। उसके बाद जो पहला डोज जिस डेट को लिया था वो डेट हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मंथ हम सिलेक्ट करते हैं और फिर डेट सिलेक्ट कर लेते हैं। तो डेट सिलेक्ट करने के बाद में आपको किस कंट्री में आपने वैक्सीन ली है वो कंट्री सिलेक्ट करना होगा। तो हमने इंडिया में ली है, इंडिया यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। ये प्रॉब्लम बार बार पता नहीं क्या हो जा रही है, इसको ओके करके फिर से नीचे जाते हैं। अब सेम इसी तरह से सेकेंड डोज की डेट डिटेल्स हमको फिल करनी है। यहाँ पर ऊपर सबसे पहले वैक्सीनेशन टाइप सिलेक्ट करना है और उसके नीचे वैक्स सेकेंड डोज की डेट हमको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेते हैं सेकेंड डोज की डेट, और डेट सिलेक्ट करने के बाद में उसके नीचे ऑप्शन दिखेगा आपको कि किस कंट्री में आपने सेकेंड डोज लिया है। तो हमने इंडिया में लिया है तो इंडिया यहाँ पर लिख के सर्च करते हैं और इंडिया को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने इंडिया को सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपको I am not a robot के ऊपर क्लिक करना है और ये जो चार कोने का एक यहाँ पर दिख रहा है खाना, आपको इसके ऊपर टिक कर देना है। और उसके बाद में डिटेल आप अपनी चेक कर लीजिए कि सब सब कुछ ठीक ठाक है या नहीं है। उसके बाद में आपको नीचे सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। जब आप सबमिट के ऊपर ऐसे क्लिक कर देंगे तो प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। नीचे आप देख सकते हैं ये डिटेल फिल हो चुकी है और नीचे आपको एक प्रिंट का ऑप्शन दिखेगा। जब आप प्रिंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो Arrival Registration का जो सर्टिफिकेट है वो इस तरह से आ जाएगा। आप इसको गूगल ड्राइव में सेव कर लीजिए या फिर प्रिंट आउट निकलवा लीजिए या फिर जो भी आपको करना है आप इसे कर लीजिए। मैं इसे अपने गूगल ड्राइव में सेव कर लेता हूँ। यहाँ पर नाम लिखकर Arrival Registration करके इसका लिख लेता हूँ नाम, और उसके बाद में इसको मैं अपने गूगल ड्राइव में सेव करके रखूँगा, क्योंकि पीडीएफ की फ़ाइल ज़्यादातर गूगल ड्राइव में ही सेव की जाती है। ये हमारा सेव हो चुका है, ठीक है। तो यही तरीका है।
तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आती है तो दोस्तों लाइक मारो यार, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग रखिए अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।